विकास वो होता है। रोड बनाने देने से विकास नहीं होता है। रोड बनाने से हम लोग हम लोगों की दुख दूर नहीं होती है मेरे भाई। दुख तब दूर होगी जब हमारे घर में तीनों टाइम जो है अनाज मिलेगा, खाना मिलेगा। विकास इसको बोलते हैं। हम लोग, हम युवा को रोजगार मिलेगा रोजगार मिलेगा, उसको विकास।
तो कुछ तो, तो
बेरोजगारी है चूँकि यहाँ पर इस तरह के शिक्षा अगर यहाँ पर अगर कल कारखाने अगर रहता तो हमारे बिहार के लोग दिल्ली मद्रास या मुंबई नहीं जाते।
नमस्कार मैं अब्दुल कुद्दूस आप देख रहे हैं Mithila Dastak न्यूज़। मैं अभी अररिया सकराम में हूँ एन एस संतावन के पास और मैं चलिए बात करता हूँ डायरेक्ट जनता से और जानते हैं जनता के मूड। तो क्या आपको लगता है नहीं लगता है कि इस nitish kumar जो है पंद्रह साल में ये चारों तरफ रोड रोड की जाल बिछा दिए हैं, जल नल योजना किया है, क्या इसको आप विकास नहीं कहेंगे?
भाई विकास तो उसका, उसको बोलते हैं जब हम जो है घर पे जाए और सुखी से जो है हमारे घर में ती, तीनों टाइम का जो है रोजी रोटी चले। विकास वो होता है। रोड बनाने देने से विकास नहीं होता है। रोड बनाने से हम लोग हम लोगों की दुख दूर नहीं होती है मेरे भाई। दुख तब दूर होगी जब हमारे घर में तीनों टाइम जो है अनाज मिलेगा, खाना मिलेगा। विकास इसको बोलते हैं। हम लोग, हम युवा को रोजगार मिलेगा, रोजगार मिलेगा, उसको विकास बोलते हैं।
तो कुछ तो, तो तो जो है सो राशन जो है फ्री में राशन जो है ये भी दिया गया है पब्लिक को, तो क्या ये भी तो भोजन के कहीं ना कहीं प्रबंध किए थे?
भाई अनाज हम लोगों को फ्री में मिला। फ्री में कौन देता है? फ्री में कुछ भी नहीं है। आप देखो हमारा पैसा है, हमारा हमारा टैक्स है, हमारा सब कुछ है, उसके बदले में हमें अनाज दिया जाता है। भाई अनाज से दिन नहीं कटता। अनाज अनाज तो वो है, आप देखो कि अनाज से क्या है, अनाज से हमारे घर में चूल्हा चलो ठीक है जल जाता है, उसके बाद क्या है, गैस का प्रबंध, तेल का प्रबंध, लोगों के पास पैसे नहीं है, आज एक एक रुपया का मोहताज हो गया है। आप देखो ना,
आप महंगाई के मुद्दे पे क्या कहना चाहेंगे?
महंगाई क्या करेंगे, जाके पता कीजिए मार्केट में अस्सी रुपया प्याज है, आलू तैंतीस रुपया, अड़तीस रुपया आलू है।
आलू है तैंतीस रुपये।
मतलब ये डबल इंजन की सरकार आज पंद्रह साल से जो शासन काल में nitish kumar जी है। मेरे फुल फुलपरास विधानसभा की बात किया जाए तो आज़ादी से अभी तक गढ़गांव पंचायत में अभी तक बिजली नहीं है।
आज नहीं तो
और जाके आज अभी तक नव सिसवा बड़िया अनुमंडल जो फुलपरास अनुमंडल है उसके बगल से रोड जाता है, उस रोड में अभी तक आज तक नवटोल की जनता वो सोचना भी बंद कर दिया कि हम पिच पे चढ़ेंगे। पंद्रह साल से यहाँ शासनकाल में है।
तो बिहार में जो शिक्षा की व्यवस्था है अभी मार्च इक्कीस बीस मार्च से ही जो है लॉकडाउन की स्थिति में है और देखते हैं कि यहाँ पर शिक्षा की व्यवस्था है उसके बारे में क्या जानकारी देना चाहेंगे जनता को?
सब भ्रष्टाचारी है, शिक्षा में देखबे करते हैं, कोई चीज़ नहीं है, सब लड़का बेरोजगार है, रोड पे आ गया है। हम लोग सब जाते हैं, फॉर्म सब भरते हैं, कोई चीज़ का रिस्पॉन्स नहीं है। हम लोग रोजगार हैं, रोड पे आ गए हैं, और क्या बोले इसके मैटर में।
आप क्या बताना चाहेंगे शिक्षा के मुद्दा पे?
शिक्षा की तो ये हालत है कि आज जो हमारे शिक्षक हैं, उनसे शिक्षा की तो कोई बात ही नहीं है। खिचड़ी और सारा जितना भी काम है वो सारा काम शिक्षक के ऊपर में, शिक्षक का काम होता है सिर्फ पढ़ाना, और आज के टाइम में उसके ऊपर में इतना लोड है कि वो क्या पढ़ाएंगे।
आप मध्याह्न भोजन के बारे में बात किए तो कहीं ना कहीं जो गरीब बच्चे हैं उसके लिए तो ये व्यवस्था अच्छा ही है।
सबसे पहला अपॉर्चुनिटी है शिक्षा, उसके बाद जो है सबसे पहला अपॉर्चुनिटी शिक्षा है, उसके बाद जो है भोजन। अगर हमें शिक्षा अगर मिलेगा तो हम भोजन का व्यवस्था कर लेंगे, ये सबसे बड़ी चीज़ है। और आपने अभी आज के टाइम में आप देखो कि बिहार के अंदर में ये लॉकडाउन में जो युवा जो युवा घर आया है उसके पास रोजगार नहीं है, खाने खाने को मोहताज है, उनका कौन पूछने वाला है। अभी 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 इलेक्शन है, सारे लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। मगर हमारे हम अभी जो युवा नेता उन्होंने जो।
चलिए आप बताएंगे इस लॉकडाउन के स्थिति में जो लोग बाहर फंसे हुए थे बिहारवासी, तो वो वो जो है सो वो, उसको कहाँ तक सपोर्ट हमारे सरकार ने किया, उसके बारे में आप जानकारी देंगे। बताते हैं सरकार कि दिल्ली यहाँ के बिहार के वासी ऐश करने के लिए जाते हैं, तो उसके बारे में क्या कमाने के लिए जाते हैं या ऐश करने के लिए, इसके बारे में आप बताएंगे।
देखिए, बिहार के वासी जो है दिल्ली जाते हैं कमाने के लिए जाते हैं, ऐश करने के लिए नहीं जाते हैं। चूँकि यहाँ पर बेरोजगारी है, चूँकि यहाँ पर इस तरह के शिक्षा अगर यहाँ पर अगर कल कारखाने अगर रहता तो हमारे बिहार के लोग दिल्ली, मद्रास या मुंबई नहीं जाते। लेकिन क्या है, इस तरह की समस्या है इसलिए जाते हैं। दूसरी बात, यहाँ पर जो है इस तरह का जो पलायन हो रहा है, जो मतलब आज के डेट के जो बच्चे यहाँ पर है, कहीं अच्छा जो है सो कॉलेज नहीं है, इंजीनियरिंग कॉलेज जो भी अच्छा मेडिकल कॉलेज इस तरह की व्यवस्था नहीं है, तभी कोटा यहाँ से पढ़ने के लिए जाते हैं और वहाँ जो है फंसते हैं। और फिर लॉकडाउन में क्या हालत हुआ यहाँ का आप लोग जाने रहे हैं। इसलिए इस सरकार।
सबसे पहले आपका नाम क्या है,
मेरा नाम संजीव यादव हुआ।
आप किस विधानसभा क्षेत्र से आते हैं?
हम फुलपरास विधानसभा से आते हैं।
तो इस बार किस किस सरकार आप लाना चाह चाह रहे हैं बिहार में?
हम महागठबंधन की सरकार लाना जा रहे हैं, इस बार लाने जा रहे हैं tejashwi yadav का।
nitish kumar को क्यों नहीं समर्थन कर रहे हैं? या
देखिए, इसलिए कि nitish kumar पंद्रह साल से शासन में है, इसको ये नहीं पता है कि पंद्रह साल में सही क्या है और गलत क्या है। सिर्फ डबल इंजन की सरकार में बैठे हैं और युवाओं, बेरोजगारों और नौजवानों को जो नपु, पूरा नपुंसक बनाने का काम किया है, वो बिहार की जनता इस बार डबल इंजन की सरकार को माफ़ नहीं करेगी। इस बार सभी जनताओं ने मूड बना लिए हैं, खास करके युवाओं और नौजवान और छात्र खास करके मूड बना लिए हैं कि ये सरकार निकम्मी सरकार को उखाड़ के फेंक के और आदरणीय tejashwi yadav को कुर्सी पर बैठाने का काम करेंगे।
ठीक, आ, अगर इस बार आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं और किसका सरकार लाना चाहते हैं बिहार में?
हम लोग तो महागठबंधन के साथ हैं। हम सब युवा tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं।
तो क्या आपको लगता है अगर इस बार tejashwi yadav को मौका दिया जाए तो बेरोजगारी के मुद्दा को ख़त्म कर देंगे?
हाँ एकदम करेंगे। नया है, नवयुवक सब चाहते हैं कि एक बार सरकार चेंज हो, नया सरकार आना चाहिए। सब बार चेंज होता है तो ठीक रहता है, सब जानता है। इसीलिए नवयुवक के हित में काम करेंगे tejashwi yadav। नया चेहरा है, नया जोश है, उमंग है,
तो आज कन्हैया, डॉक्टर कन्हैया कुमार आए थे अररिया संग्राम, तो उनको कहाँ तक, किस हद तक आप जानते हैं और क्या इस बार महागठबंधन की जो सरकार में वो शामिल हैं तो उसके लिए वो क्या काम करेंगे जनता के लिए?
काम करेंगे। वो भी बहुत अच्छा नेता हैं, हम लोग के नवयुवक के दिल के धड़कन हैं। पढ़े लिखे नेता हैं, बुजुर्ग हैं, जानते हैं, सब नॉलेज है उनके बारे में, बहुत सब जानते हैं।
जी आप कुछ बोलना चाहते हैं, बताएंगे?
लालू यादव का लाल हैं और वो जो जब रेल मंत्री थे लालू प्रसाद यादव तो नब्बे हज़ार करोड़ रुपया का मुनाफा दिया था। और बात है tejashwi yadav का, जो जो वादा किए हैं वो ठेठ बिहारी हैं, वो करके दिखाएंगे बिहार की जनता।
जो करेगा,
जी आप बताएंगे जो है सो इस बार आप किसको सरकार लाना चाह रहे हैं इस बार बिहार में?
जो युवा की बात करेगी हम लोग उसी की सरकार लेके आएंगे और युवा को जो रोजगार देगी हम सब युवा बिहार के उनके साथ हैं।
तो इस बार तो एनडीए की महागठबंधन की सरकार भी बता रहे हैं कि एक तरफ तेजस्वी बता रहे हैं कि हम 10 लाख युवा को रोजगार देंगे, तो एक तरफ एनडीए की सरकार बता रहे हैं कि हम 19 लाख युवा के सरकार जॉब देंगे, रोजगार देंगे, तो उसके बारे में क्या आप जानकारी देना चाहेंगे?
मैं आपको बता दूं कि रोज़गार और नौकरी में अंतर है। रोज़गार वो है जो हम लोग चाय बेचने वाले को भी रोज़गार बोलते हैं, पकौड़े तोलने वा-, तलने वाले को भी रोज़गार बोलते हैं, और नौकरी वो है जो हम लोग हुकूमत के साथ, सरकारी, सरकार के साथ करते हैं, वो नौकरी होती है। हम लोगों को पता है कि एनडीए की जो सरकार है वो जो भी वादे अब तक किए हैं सब फेक, जुमला और क्या मैं, क्या मैं आपको बोलूँ, सब कुछ है और विफल भी रहा है। आपको पता है होगा कि अभी लॉकडाउन के समय में हम युवा छः महीने से बेरोज-, बेरोजगार है और हमारे युवा के बारे में जो नेता सोचेगा हम लोग उसको लेके आएंगे बिहार में।
तो बिहार में स्वास्थ्य विभाग के बारे में आप क्या बताना चाहते हैं? इस बार अगर इलेक्शन में किसी की सरकार बनती है तो स्वास्थ्य विभाग को बेहतर करेंगे, जो कि ए पी सी एच हो या फिर सदर हो, उसमें देखा जा रहा है कि बार-बार लापरवाही की वजह से मरीजों को दिक्कत का सामना या पैसे की वजह से वहाँ मृत्यु हो जाती है, जांच या किसी भी तरह का नहीं हो पाता, उसके मुद्दे पे क्या कहना चाहिए?
देखिए, अगर महागठबंधन की सरकार बनेगी तो इस बार जो है स्वास्थ्य विभाग के जो भी जो फर्स्ट कलम से जो कह रहे tejashwi yadav जो 10 लाख युवाओं को जो हम कैबिनेट में घोषणा करेंगे, जो नौकरी देंगे, तो इस हिसाब से डॉक्टर की बहाली होगी और सरकार चेंज होने का उम्मीद हंड्रेड परसेंट है, लहर है, क्योंकि चेंजिंग होना भी चाहिए, क्योंकि पंद्रह साल नीतीश जी को हम लोग देख लिए हैं, वो मतलब जो किए क्या किए, लेकिन अब जो है एक लहर है तो इस बार परिवर्तन होना चाहिए और परिवर्तन होगा तो स्वास्थ्य विभाग में बहुत अच्छा बेहतर व्यवस्था।
तो ये कुछ जनता को कहना है कि नीतीश की सरकार जो है घर घर बिजली और रोड जो है तार की तरह बिछा दी है, तो ये इसीलिए तो आप इसके बारे में आप क्या जानकारी देना चाहेंगे, या नल जल योजना है तो उसके बारे में कि nitish kumar जो है ये बेहतर किए हैं?
सब जाके देखिए गाँव गाँव में हर एक पंचायत में जाके देखिए सारे के सारे नल जल ऐसे पड़े हुए हैं। हमारे पंचायत में भी जाके देख।